अब सात साल हो चुके हैं। अगर सात दिन होते तो मैं कुछ अच्छी बातें कहता, जो आपके लिए मरहम और सांत्वना होती। पर सात साल हो गए हैं, इसलिए मैं कठोर शब्द कहूँगा, ठीक है? शब्द कठोर नहीं है, बात यह है कि यही जीवन का तरीका है। अगर हम जीवन का तरीका नहीं समझेंगे तो हम जीवन जीने के लिए अयोग्य हो जाएँगे। अगर हम जीवन के तरीके नहीं समझेंगे
We will render ourselves unfit to live life.
तो हम अपनी जीने की काबिलियत खो देंगे। तो आप अच्छे से जानते हैं कि हर दिन बहुत से लोग मरते हैं। हमारे सत्संग में बैठे बैठे इन दो घंटों में आपको क्या लगता है कि दुनिया में कितने लोग मर गए होंगे? हम्म? लगभग कितने लोग होंगे? आप में से जो डॉक्टर या अंतिम संस्कार का प्रबंध करते हैं, वो जानते होंगे। कितने लोग होंगे? मान लेते हैं कुछ हज़ार लोग, ठीक है? मैं नहीं जानता ये संख्या इससे बड़ी हो सकती है। 24 घंटों में मुझे लगता है कई मिलियन लोग मरते हैं। हाँ? कई मिलियन मरते हैं। तो दो घंटों में भी कुछ लाख मरते होंगे। और हर इंसान जो मरता है, वो किसी का प्रिय होता है। हाँ? शायद एक, दो, पाँच या दस लोग इस समय किसी की मृत्यु पर रो रहे होंगे। हाँ या ना? तो क्या हम ये कहें कि ठीक है, उन्हें मरना तो है ही, उनको अकेला छोड़ दो? नहीं, ऐसा नहीं। वो कठोरता होगी। मैं उसकी बात नहीं कर रहा। लेकिन फिर भी
To understand that this is the way life is structured.
ये समझना ज़रूरी है कि जीवन ऐसे ही बना है, लेकिन आपने अपने विचार और भावनाओं को अलग तरीके से बनाया है, जिनका किसी पड़ाव पर टूटना तय है। या तो ये तब टूटेंगे जब आप मरेंगे, या जब कोई और मरेगा। अगर आप दोनों हमेशा ज़िंदा रहें तो हम ये झेल नहीं पाएँगे। हाँ? क्या आप ऐसे लोगों को झेल सकते हैं जो एक दूसरे से जुड़े हों और जो कभी ना मरें? क्या आप ये झेल पाएँगे? मरना हर हाल में। बात बस ये है कि हम चाहते हैं कि हर कोई जीवन का पूरा चक्र जीकर मरे। ये हमारी इच्छा है। लेकिन जीवन का पूरा चक्र क्या है? आज डॉक्टर कह रहे हैं कि अगर आपका जीवन 50 साल का है तो हम उसे 500 साल बना देंगे। निश्चित रूप से आपको याद नहीं रहेगा कि 400 साल पहले क्या हुआ था, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हम आपको 500 साल का जीवन देंगे। बस आप जहाँ भी जाएँ, आप में ट्यूब्स, पिन और सुइयाँ लगी होंगी।
लेकिन आप 500 साल जिएँगे। क्या आप जानते हैं वो ऐसा बोल रहे हैं? कुछ डॉक्टर ऐसा बोल रहे हैं, अब वो एक्स्ट्रा या अतिरिक्त लिवर, अतिरिक्त किडनी, अतिरिक्त दिल बना सकते हैं स्टेम सेल के इस्तेमाल से, और उन्हें आपके लिए तैयार रख सकते हैं अगर आपके पास पैसा हो तो। आज भी ऐसा किया जा सकता है। बस यही है कि एक या दो दिन पहले मैं इससे गहराई से जुड़े एक डॉक्टर से बात कर रहा था। वो बोले, देखिए, हम अभी आपके लिए एक अतिरिक्त लिवर तैयार कर सकते हैं, लेकिन बस यही है कि हम उसे पूरी तरह से कंट्रोल नहीं कर सकते। ऐसा हो सकता है, यह संभव है कि आपके लिवर में दांत हों। ये कैसा लगेगा अगर आपका लिवर आपको ही अंदर से काटने लगे? वाकई उन्होंने बिल्कुल यही कहा कि आपके लिवर में वाकई दांत विकसित हो सकते हैं, क्योंकि स्टेम कोशिकाओं में हम ये चीज कंट्रोल नहीं कर सकते। आपका दिल शायद बन जाए, पर शायद उसमें एक नाक हो और वो शायद धड़कने के अलावा सांस भी लेना चाहे। फिर आपको सांस लेने के लिए एक छेद खोलना पड़ेगा। इस तरह से मैं कह रहा हूँ कि आप इसे खींच सकते हैं, लेकिन कोई भी कभी ना मरने की बात नहीं कर रहा, ठीक है? पचास की जगह हमने कहा सौ साल, सौ की जगह हमने कहा एक सौ साठ योग के द्वारा। अब वो कह रहे हैं पाँच सौ साल, अतिरिक्त लिवर, अतिरिक्त किडनी, अतिरिक्त दिल के साथ। अगर आप पाँच सौ साल भी जिए तो क्या आप गरिमा के साथ मरेंगे? मैं पूछ रहा हूँ, पाँच सौ साल बाद भी वही संघर्ष चलते रहेंगे, है ना? बस समय ज्यादा मिल गया और राह में कई और संघर्ष आएँगे। अंग बदलने के लिए इतनी सर्जरी होगी। ये एक अच्छा बिजनेस मॉडल है, लेकिन ये जीने का तरीका नहीं है। इसीलिए हम चाहते हैं सभी अपनी प्राकृतिक उम्र तक जीवन जिएँ। लेकिन प्राकृतिक क्या है ये तय करना आपका या मेरा काम नहीं है, है ना? वजह चाहे जो भी हो, जब तक जीवन यहाँ है तो हम उसे सुरक्षित और पोषित करने की हर संभव कोशिश करते हैं। लेकिन जिस भी वजह से, चाहे बीमारी की वजह से या कार दुर्घटना से या गोली से या फांसी के फंदे से, जिस भी वजह से जीवन शरीर छोड़कर चला गया, इससे फर्क नहीं पड़ता कि वजह क्या थी। जैसे ही जीवन शरीर को छोड़ता है, आप उस जीवन के फैसले का सम्मान कीजिए कि उसने शरीर को छोड़ने का फैसला किया है। हमेशा अगर आप उसका सम्मान नहीं करते तो आपने उन बुनियादी चीजों को नहीं समझा है जिनसे जीवन चलता है। और वैसे भी ये जीवन के बारे में नहीं है, ये वो चीज खो जाने के बारे में है जो आपकी थी। किसी को अपना घर छोड़ना पड़ा, वो उसके बारे में सात साल तक रो रहे हैं। किसी ने लाखों डॉलर खो दिए, वो चौदह साल तक उसे लेकर रो रहे हैं। हाँ या ना? हाँ या ना? तो सवाल आपके भाई के बारे में नहीं है, सवाल दूसरे जीवन के बारे में नहीं है। आप जीवन के लिए बिल्कुल नहीं रो रहे हैं, आप इसलिए रो रहे हैं क्योंकि जो आपका था वो अब नहीं रहा। तो मैं इन्हें यही बता रहा था कि बच्चा अभी बस चार साल का है, तो पहली चीज है उसे अपना ना मानना, क्योंकि वो आपका है ही नहीं, वो कभी आपका नहीं था। ये आप ही हैं जो दावा कर रहे हैं कि ये मेरा भाई है, ये मेरा बेटा है, वो मेरा ये है। एक रिश्ते के रूप में आप कह सकते हैं कि ये मेरा कुछ है, लेकिन आपको विश्वास हो जाए कि ये मेरा है और अगर आप उसे खो दें तो टूट जाए। ये जीवन की बनावट के साथ तालमेल में नहीं है। शायद आप इसे स्वीकार न कर पाएं और सोचें कि सद्गुरु इतने कठोर कैसे हो सकते हैं। ये मेरी बात नहीं है, सृष्टि का यही तरीका है। या तो आप इसे देखते हैं और इसके तालमेल में आकर जीवन को सबसे ऊंचे शिखर तक ले जाते हैं, या आप इसे नहीं देखते और हर चीज का रोना रोते हैं। तो ये सबसे जरूरी चीज है जो आप बचपन में करते हैं। भारत में सिर्फ एक ही वजह थी, आज इसके अलग-अलग कारण हैं, पर पहले वो सिर्फ एक ही वजह से बेटा चाहते थे कि आपके बुढ़ापे में वो आपको याद दिलाएगा आपकी आध्यात्मिक जिम्मेदारी के बारे में, वो आपको आपकी मुक्ति के बारे में याद दिलाएगा। और अगर आपको जीवन में समझ नहीं आता तो वो आपके मरने के बाद भी उसका इंतजाम करेगा। सिर्फ इसी एक वजह से सभी लोग बच्चे चाहते थे। तो मैं कह रहा हूं कि ये आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है कि जिसने आपको पैदा किया और जीवन दिया, उन्हें जीवन की प्रकृति के बारे में याद दिलाएं और बताएं कि सबसे जरूरी चीज क्या है। आप उनके जीवन की सबसे जरूरी चीज नहीं है। उन्हें अपनी परम प्रकृति तक पहुंचना होगा, यही सबसे जरूरी है।